हेलो स्टूडेंट्स, आज हम इस वीडियो में Income Tax में Tax Planning, Tax Avoidance और Tax Evasion, ये जो तीनों टर्म हैं वो क्या है और इन तीनों टर्म के बीच में क्या डिफरेंस होता है, कौन सा इलीगल है कौन सा लीगल होता है, इस चीज़ को हम समझेंगे। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं कि आखिर Tax Planning, Avoidance और Evasion होते क्या है। तो फर्स्ट सबसे पहले हम लेते हैं कि Tax Planning क्या होती है, राइट। तो अब नॉर्मल टर्म में समझिए कि Tax Planning, Tax Avoidance, Tax Evasion कहीं ना कहीं एक दूसरे से मिलते हुए टर्म है, पर तीनों ही टर्म के अपने अपने कॉन्सेप्ट्स हैं। तो प्लानिंग क्या कहते हैं? Plan, Tax Planning is a way to reduce tax liability by taking full advantage provided by the act through various exemptions, deductions, rebates and relief. अब देखिए Tax Planning, Planning करना क्या होता है कि जैसे आपको कुछ भी, आप कहीं घूमने जाना है या आपको कोई एक्सपेंडिचर्स करने हैं तो आप प्लान करते हो कि ये करेंगे, ऐसे करेंगे, ऐसे करेंगे और किस हिसाब से हम कॉस्ट इफेक्टिव रह सकते हैं। तो Tax Planning क्या हो गया कि tax जो आपको पे करना होता है उसको आप प्लान करो कि किस तरीके से हम अपने एक्सपेंसेस को दिखाएँ, किस हिसाब से रेवेन्यू को करें, क्या कैसे किया जाए कि हमारा tax नॉर्मल आए, मतलब tax ज़्यादा ना पे करना पड़े। लेकिन अब यहाँ पे जो हम ये प्लानिंग कर रहे हैं वो प्लानिंग कैसे कर रहे हैं, लीगल फॉर्म में कर रहे हैं। लीगल फॉर्म में मतलब कि आपके जो लॉ है Income Tax एक्ट 1961, तो इसके इस एक्ट में जो भी लॉ है, जो भी चीज़ें कही गई हैं कि आप इतना डिडक्शन ले सकते हैं, आ, इन लोगों को इतना रिबेट मिलेगा या ये चीज़ें में इतने एग्जेम्पशंस हैं, तो जो जो ये चीज़ें अवेलेबल हैं उन्हीं में रह के हम अपने tax को कम करेंगे। लाइक एटीसी है तो एटीसी का क्या है, डिडक्शन है। तो अब हमें पता है कि एटीसी का डिडक्शन हमको किन किन चीज़ों में मिल सकता है। डेढ़ लाख दो लाख की लिमिट है, मान लीजिए डेढ़ लाख की लिमिट है, तो अब हमको एटीसी का डिडक्शन किस मतलब किन किन चीज़ों में मिल सकता है। हमने कोई इंश्योरेंस करवाया हो, एलआईसी का प्रीमियम भर रहे हैं, पीपीएफ का कर रहे हैं, तो इन सब चीज़ों के लिए हम एटीसी का डिडक्शन ले सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, जो मेरी रेवेन्यू हो रही है, हमने एक इंश्योरेंस करवा लिया, एलआईसी करवा ली अपने नाम की। अब एलआईसी का प्रीमियम हम पे करते हैं तो वो जो हम प्रीमियम कर रहे हैं वो हम यहाँ एटीसी में डिडक्शन पे ले लिए, तो हम अपने tax को बचा लेंगे। तो हम क्या करें, जो चीज़ें लॉ ने कह रखी हैं, Income Tax एक्ट ने जो जो चीज़ें परमिट की हैं, उसी में हम अपने tax को कम करने की पूरी प्लानिंग कर रहे हैं, राइट। तो in other words it is a way to reduce tax liability by applying scripts and moral of the law. तो लॉ में क्या लिखा गया है और क्या उसका इंटरप्रिटेशन है कि लॉ मेकर का इंटेंशन क्या था इसके पीछे, दोनों ही बातों का हम ध्यान रखते हुए tax लायबिलिटी को क्या करते हैं, रिड्यूस करते हैं। Tax क्या है, लायबिलिटी है हमारे लिए, क्योंकि tax हमको पे करना होता है, तो हम ये जो tax लायबिलिटी इसको क्या करते हैं, कम करते हैं। लेकिन हम कम कैसे कर रहे हैं, आपके लॉ में जो बातें कही गई हैं, आपका जो चीज़ें हैं, उन्हीं रूल्स के अकॉर्डिंग हम उन्हीं के एग्जेम्पशंस, उन्हीं के डिडक्शंस को हम अवेल करके अपनी लायबिलिटी को कम कर रहे हैं। तो that is Tax Planning.
Right, it is the scientific planning so as to attract minimum tax liability और postponement of tax liability for the subsequent period by availing various incentives, concessions, allowance, rebates and reliefs provided in the act. तो हम ये पूरी प्लानिंग करेंगे tax लाइबिलिटीज़ को रिड्यूस करने के लिए, या फिर हम tax को शिफ्ट करेंगे कि मतलब आ, इस बार नहीं, हमको नेक्स्ट टाइम वो tax पे करना पड़े, पोस्टपोनमेंट करेंगे। पर कैसे करेंगे, ये सब चीज़ें कैसे पॉसिबल हो पाएंगे? जो लॉ के अकॉर्डिंग आपके एक्ट में जो भी रिबेट, अलाउंस, डिडक्शन जो आपने दे रखा है कि आप ऐसे ले सकते हैं, इसको ऐसे कर सकते हैं, उन्हीं को देख के, उन्हीं को समझ के, उन्हीं के अकॉर्डिंग हम अपने tax लाइबिलिटी को रिड्यूस करेंगे। तो इस तरीके से जब हम tax लाइबिलिटी को रिड्यूस करते हैं एक्ट के अंदर रह के, उन्हीं के एग्जेम्पशंस, उन्हीं के रिबेट्स, उन्हीं के डिडक्शंस को फॉलो करके, तो हम उस चीज़ को क्या कहते हैं, Tax Planning कहते हैं। तो it is a tax saving, tax की बचत करना। तो ये कैसा होगा, लीगल होगा, Tax Planning लीगल होगा। क्यों? क्योंकि आप उनके डिडक्शन जो जो वो कह रखे कि हम आपको ये देंगे, हम आपको ये करेंगे, अगर आपने ऐसे किया तो आपको इतनी तक की छूट मिल जाएगी, आपने जो कहा है उसी के अकॉर्डिंग अपने tax को बचा रहे हैं, तो ये कैसा होगा, लीगल होगा, राइट। अब हम क्या करेंगे, नेक्स्ट टर्म करते हैं Tax Evasion, राइट। अब देखिए Tax Evasion ये क्या हो गया, तो is the illegal way to reduce tax liability by deliberately suppressing income और सेल और by increasing expenses etcetera which result in reduction of total income of the assessee. तो Tax Evasion क्या हो गया, देखिए जो अ, लोगों को इस पूरे तीनों ही टर्म्स में प्रॉब्लम आती है, तो कि तीनों ही आपको कहीं ना कहीं इंटरलिंक्ड रहते हैं। इंटरलिंक्ड वो सिर्फ एक पॉइंट से हैं कि तीनों ही, चाहे वो Tax Evasion हो, चाहे वो Tax Planning हो या Tax Avoidance हो, तीनों ही टर्म में हम जो काम कर रहे होते हैं वो क्या कर रहे होते हैं, tax को कम करने का काम कर रहे होते हैं, कम करने का काम कर रहे होते हैं। पर एक जगह हम tax को कम कैसे कर रहे हैं, रूल्स के अंदर रह के, जो आपने कहा है उसके अकॉर्डिंग। एक जगह हम tax को कम कर रहे हैं किस हिसाब से, अपना जो रूल के अकॉर्डिंग नहीं है, मतलब हम उसको डेलिबरेटली कम करने की कोशिश कर रहे हैं, लॉ के अकॉर्डिंग नहीं, आपने जो कह रखा है उसके अकॉर्डिंग नहीं, हम जानबूझ के डेलिबरेटली हम इस चीज़ को कम दिखा रहे हैं, तो वो क्या हो गया, इवेजन हो गया। मतलब तीनों में ही होने क्या वाला है, tax की कमी होगी, हम tax की लाइबिलिटी को रिड्यूस करेंगे, पर हम तीनों में किस चीज़ को फॉलो कर रहे हैं मैटर ये करता है, राइट। तो Tax Planning में हम उन्हीं के रूल्स, उन्हीं के टर्म्स के अकॉर्डिंग काम कर रहे हैं। आपने जो डिडक्शन दिया, आप जो एग्जेम्पशन दिया, जो रिबेट दिया, हम उसके अकॉर्डिंग tax को कम कर रहे हैं। Tax Evasion क्या कर रहे हैं, अब हमें tax कम करना है, राइट। Tax कम करने का मतलब tax किस पे लगता है, आपके टोटल income पे, जो आपकी income हो गई होगी उसी income पे हम आपका tax चार्ज करेंगे। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, हम सोचते हैं कि क्यों ना हमारी टोटल income, जो हमारी income है वो कम कर दें। जब income कम आएगी तो tax भी कम आएगा। अब यहाँ पे हम income को कम करने के लिए क्या करते हैं, इलीगल मेथड अप्लाई करते हैं। इलीगल मेथड मतलब जो लॉ के अकॉर्डिंग कैसा है आपका लॉफुल नहीं है, जो लॉ के अकॉर्डिंग आपके लिए परमिटेबल नहीं है, हम वो मीन्स अडॉप्ट करते हैं। लाइक आपको अगर रेवेन्यू हुई है तो आपको अपनी सारी रेवेन्यू दिखानी चाहिए। आपने सेल किया, रेवेन्यू आई, तो आपको सारी सेल दिखानी चाहिए। पर यहाँ पे हमने क्या किया, income को कम करने के लिए हमने अपनी कुछ सेल को हाइड कर दिया। हमको 10 लाख हुए थे income सेल से हुए थे, तो हमने उसमें से साढ़े सात लाख, आठ लाख, नौ लाख दिखाया, हाइड कर दिया। तो ये इलीगल हो गया ना, हम गलत तरीके से अपनी रेवेन्यू को कम कर रहे हैं। या फिर हमने क्या कर दिया, भाई income कैसे आएगा, रेवेन्यू में से एक्सपेंस लेस कर देंगे, जो बचा वो income में आता है। या तो हमने फॉल्स तरीके से अपनी क्या कर ली, रेवेन्यू को कम कर लिया, ठीक है, रेवेन्यू कम कर ली। या फिर हमने क्या कर लिया, एक्सपेंसेस को ज़्यादा दिखा दिया। एक्सपेंसेस को ज़्यादा दिखा दिया मतलब फेक एक्सपेंसेस दिखाने शुरू कर दिए। लाइक हमने दिखा दिया कि हमें हमें ज़्यादा सैलरी पे करनी पड़ रही है, हमें ज़्यादा ट्रैवलिंग एक्सपेंस पड़ गया, तो मतलब जो भी एक्सपेंसेस हैं हमारे, हमने उसको आर्टिफिशियली हमने इंक्रीज़ करा दिया। तो जब एक्सपेंस बढ़ेगा तो भी income कम हो जाएगी। तो मतलब क्या हो गया कि हम यहाँ पे अपने टोटल income को रिड्यूस कर रहे हैं by the way of deliberately suppressing income या फिर इंक्रीजिंग एक्सपेंस। मतलब फॉल्स तरीके से रॉन्ग मेथड यूज़ करके हमने income और एक्सपेंस को अपने अकॉर्डिंग इंक्रीज या डिक्रीज किया है। तो इस तरीके से जब हम income को कम करके फिर अपने टैक्स लाइबिलिटी को रिड्यूस कर रहे हैं तो that is tax evasion. तो Tax Evasion कैसा होगा, इलीगल होगा। दोनों ही मीन्स में, स्क्रिप्ट एंड मॉरल वाइज दोनों ही, क्योंकि ना तो आप एक्ट के अकॉर्डिंग जा रहे हो, कहीं भी लॉ में ये बात नहीं कही गई है कि आपको इस तरीके से नहीं दिखाना है अपना रेवेन्यू, कि इस तरह के एक्सपेंस को आप बढ़ा के दिखा सकते हैं, ऐसा कहीं नहीं कहा गया है। तो आप ना उस एक्ट के अकॉर्डिंग काम कर रहे हैं और ना ही लॉ मेकर के इंटेंशन के अकॉर्डिंग आप काम कर रहे हैं। तो कहीं पे भी आप सही तरीके से वर्क नहीं कर रहे हैं। तो Tax Evasion को हमारी कंट्री में क्या किया गया है, इलीगल माना गया है। To reduce tax liability by apply applying unfair means. ये तो ये सारे कैसे हो गए, अनफेयर मीन्स हो गए, है ना। आप जानबूझ के income को बढ़ा कम कर दो, जानबूझ के आप झूठ मूठ के एक्सपेंसेस दिखाना शुरू कर दो, और या income को अपने आप हाइड करना शुरू कर दो, ये तो गलत तरीके हो गए। तो हम इस तरीके से अपने टैक्स लाइबिलिटी को कम कर रहे हैं, क्योंकि हम अपनी इस तरह से अपनी income कम कर रहे हैं तो टैक्स लाइबिलिटी भी कम हो गई। तो ये सब कैसे कहलाएंगे, Tax Evasion कहलाएंगे, राइट। इनको हम क्या कहते हैं, वहाँ पे हम क्या कहते हैं, टैक्स सेविंग है, है ना, टैक्स की बचत कर रहे हैं। जबकि ये क्या है, टैक्स कंसीलमेंट है, टैक्स की चोरी है। तो चोरी तो हमेशा गलत होती है, राइट। तो टैक्स कंसीलमेंट, Tax Evasion क्या हो गया, टैक्स कंसीलमेंट हो गया, राइट। अब एग्जाम्पल के तौर पे हमने जैसे कि लिया कि सिंपल एग्जाम्पल अगर हम लेते हैं कि लैंडलॉर्ड्स हैं, तो लैंडलॉर्ड्स क्या करते हैं, टेनेंट को रखते हैं। टेनेंट को रखते हैं तो आप क्या हो गया, आपको हाउस रेंट की income हो रही है ना, रेंटल प्रॉपर्टी हो गई आपको, तो आपको रेंटल income हो रही है प्रॉपर्टी से, पर आप क्या करते हो, आप बता ही नहीं रहे हो Income Tax अथॉरिटी को, आप ये दिखा ही नहीं रहे हो कि आप जो सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी दिखा रहे हो वो एक्चुअली आपका एक फ्लोर टेनेंट, टेनेंट को दिया हुआ है और उससे रेंटल income भी हो रही है। तो अब ये रेंटल income आप क्या कर रहे हो, हाइड कर रहे हो। आप सिर्फ उस प्रॉपर्टी को कैसा दिखा दे रहे हो, सेल्फ ऑक्यूपाइड दिखा दे रहे हो। तो अब उस केस में क्या हुआ है, हाउस प्रॉपर्टी की income आपने हाइड कर दी, तो ये क्या कहलाएगा, ये कंसीलमेंट कहलाएगा। क्यों? क्योंकि आपने एक income को हाइड किया है, रेवेन्यू आपने हाइड कर रखी है। तो ये क्या, ये कैसा हो गया, Tax Evasion. ये बहुत सिंपल है, ये मैक्सिमम लोग करते हैं। आप देखेंगे कि, अ, क्योंकि अब एक चीज़ और होती है, जैसे आपकी अगर बिजनेस, आपकी प्रॉपर्टी पे बिजनेस हो रहा है, हाउस पे बिजनेस का हो रहा है, तो वहाँ पे आपका जो, अ, जो आपका इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट है उसके भी tax अलग लगते हैं। प्रॉपर्टी है अगर आप कई टेनेंट को दे रखा है तो उसके हिसाब से आपका लोडिंग अलग जाता है, तो आपका tax जो इलेक्ट्रिसिटी tax है वो भी अलग चार्ज होता है। तो लोग इन सब चीज़ों को छुपा लेते हैं, तो कहीं ना कहीं आप क्या कर रहे हैं, चोरी कर रहे हैं, हाइड कर रहे हैं चीज़ों को। तो that is tax evasion. और Tax Evasion क्या है, इलीगल है। नेक्स्ट हम देखते हैं Tax Avoidance. तो देखिए Tax Avoidance मतलब हम अवॉइड कर रहे हैं। अब देखो अवॉइड, अब इस चीज़ को याद रखने के लिए समझिएगा कि जैसे कोई पर्सन है, अब पर्सन कोई आ रहा है जिससे आपको बात करने का मन नहीं कर रहा हो, तो आप क्या करेंगे, आप लेकिन आपको उसके रिलेशन भी ख़राब नहीं करने हैं, तो आप क्या करेंगे, आप इस तरीके से बिहेव करेंगे कि मैंने आपको देखा ही नहीं, इसलिए मैं आपसे बात नहीं कर पाया। आप उसे अवॉइड करते हैं, है ना, कि मेरा आमना सामना ही ना हो जिससे मुझे बात ही ना करना पड़े। तो ये क्या हो गया, अवॉइड करना। तो यहाँ पे क्या हो गया, ये इलीगल नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि हम तो क्या रिएक्ट करेंगे, हमने देखा ही नहीं, हमें पता ही नहीं चला कि आप खड़े थे, हमने अवॉइड किया चीज़ों को। अब यहाँ Tax Avoidance भी कैसे हो जाएगा, यहाँ पे हम tax को अवॉइड करेंगे। अवॉइड क्या, भाई आपने ऐसा कहा था, हमने ऐसा कहा किया, तो यहाँ पे हम कैसे करेंगे, लूप होल निकालते हैं। लूप होल किसमें निकालेंगे, एक्ट की लैंग्वेज में। लॉ मेकर के इंटेंशन पे नहीं जाएँगे कि उसने ये लाइन लिखी तो इसके पीछे उसका रीज़न क्या रहा होगा, इंटेंशन क्या रहा होगा, नहीं, लाइन पे हम जाएँगे। इस लाइन में सिर्फ इतनी बात कही, इस लाइन में ये बात तो कवर ही नहीं की, तो हमने क्या किया, ठीक है, तो हमने इसलिए ऐसा कर दिया। तो हम यहाँ क्या किया, लाइन पे चले गए, स्क्रिप्ट मोड में चले जाते हैं। तो Tax Avoidance मतलब क्या हो गया आपका, is an exercise by which assessee legally takes advantage of loopholes in the act. Act में जो चीज़ें छूट गई हैं, राइट, लूप होल्स निकालना, आपने इतना कहा था, हमने इतना कर दिया। तो लूप होल्स मतलब समझ रहे हैं कि आपने, अ, आपने आपकी कही ही बातों में कोई ना कोई तरीका, जैसे हम कभी-कभी नॉर्मली कहते हैं ना कि तुमने ये कहा था तो मैंने ये किया, आपने ये बात तो कही ही नहीं थी, तो हमने जानबूझ के क्या किया, आपके इंटेंशन को नहीं, हमने उसमें लूप होल निकाले क्योंकि हम अपनी मर्जी का काम करना चाह रहे थे। सेम Tax Avoidance भी होता है, हमको tax कम करना है। अब tax कम करने के लिए हमने क्या करी है, लॉ में जो बातें लिखी गई थी उसी के अकॉर्डिंग काम कर लिया, इंटेंशन के अकॉर्डिंग नहीं, जो बातें लिखी गई उसी में। तो हमने इसमें लूप होल निकालनी है, ये बात कही नहीं थी तो हमने ये काम किया नहीं। तो ये Tax Avoidance कैसे होता है, लीगली आप एडवांटेज लेते हो, एक्ट में जो बातें मेंशन हुई हैं उसी में से आप एडवांटेज, उसके लूप होल का एडवांटेज लेते हैं।
तो tax avoidance is a practice of bending the law without breaking it. आप लॉ की बातों को तोड़ मरोड़ के लोच करके आप, अ, उसका एडवांटेज उठा रहे हो, ना कि उसके रूल्स को तोड़ के। जैसे वहाँ पे क्या है, आपको दिखाना चाहिए, income दिखाना चाहिए, रेंटेड प्रॉपर्टी तो आपको रेंटेड प्रॉपर्टी शो करना चाहिए, रूल है। तो आप नहीं दिखा रहे तो आप ब्रेक कर रहे हैं रूल को। यहाँ पे हम ब्रेक नहीं करेंगे, यहाँ पे हम क्या करेंगे, हम इसको, अ, आगे पीछे करके काम कर ले जाते हैं, राइट। तो हम यहाँ पे, अ, Tax Avoidance कैसा होता है कि लॉ को बेंड करना, उसमें लूप होल निकालना, right. It is a way to reduce tax liability by applying the script of law only. Intention पे नहीं, मोरल पे नहीं काम करेंगे, जो लिखी गई बात है बस उसी पे वर्क कर रहे हैं, राइट। इंटरप्रिटेशन ऑफ स्टैट्यूट बहुत मैटर करता है कि, अ, जो स्टैट्यूट जो लॉ में लिखा गया है उसका इंटरप्रिटेशन क्या है, और जब हम उसका इंटरप्रिटेशन करते हैं तो हम उसका लॉ मेकर के इंटेंशन के अकॉर्डिंग करते हैं। जैसे होता है, आपने देखा होगा एक लिटरल मीनिंग निकालना और एक रियल मीनिंग निकालना। एक होता है इंग्लिश के सेंटेंस के जस्ट, अ, उसका क्या कर देना, आपका ट्रांसलेशन कर देना। तो ऐसे ही लॉ की बातों का हमने सिर्फ ट्रांसलेशन कर दिया और उसी के अकॉर्डिंग हमने काम कर दिया, तो ये क्या हो गया, एडवांटेज लेना हो गया, राइट। तो यहाँ पे हम उसके इंटेंशन पे वर्क नहीं करेंगे, यहाँ पे हम उसमें जो बातें लिखी गई बस उस पर वर्क कर जाते हैं। कई बार ऐसा होता है और इसी में क्या होता है, लूप होल रहते हैं। तो कई बार Tax Avoidance की वजह से ही नई अमेंडमेंट्स होती है। जो आप देखते हैं ना, एक्ट में अमेंडमेंट आई, तो जब लोग जो हैं उसका फ़ायदा उठाते हैं तो नेक्स्ट टाइम अमेंड करके उन चीज़ों को ऐड ऑन कर दिया गया। हमारा मतलब ये था, एक्सप्लेनेशन देके उस चीज़ को अमेंड किया जाता है। तो most of the amendments are aim to curb the such loopholes. उन लूप होल्स को कर्व कर, कंप्लीट करने के लिए, ख़त्म करने के लिए नए नए अमेंडमेंट्स आते रहते हैं, राइट। तो it is a tax hedging. तो यहाँ पे क्या क्या हो रहा है, tax को हम हेज कर रहे हैं, मिटिगेट कर रहे हैं, कम कर रहे हैं इन्हीं की बातों के तरीके से, बचाव करके, राइट। तो फॉर एग्जांपल हम ले लेते हैं, putting your money into individual saving accounts to avoid paying income tax on the interest earn by your cash savings. तो आपको पता है कि जैसे सेविंग्स है तो सेविंग्स पे आपको जो इंटरेस्ट मिलेगा उस पर क्या हो जाएगा आपको, आ, वो आपका टैक्सेबल पोर्शन हो गया। तो अब आपको पता है कि दस हज़ार, जैसे सपोज करिए कि मैं एक सेक्शन ले लेती हूँ कि अभी तो जैसे मान लीजिए कि दस हज़ार तक अगर आपको सेविंग अकाउंट्स पे इंटरेस्ट रिसीव होता है तो वो दस हज़ार तक एग्जेम्प्टेड income हो गया। सपोज करिए आप एक एस एस सी हैं और आपको बीस हज़ार सेविंग बैंक पे इंटरेस्ट होने वाला है, ठीक है, सेविंग बैंक पे इंटरेस्ट कितना हो रहा है, बीस हज़ार, तो दस हज़ार तो एग्जेम्प्टेड हो गया, पर बचे दस हज़ार क्या है, इसे टैक्सेबल हो जाएंगे। टैक्सेबल हो जाएंगे मतलब इस पर income लग बन जाएगी और tax लग जाएगा। तो आपने क्या किया, आपने अपनी जो सेविंग है वो अलग-अलग इंडिविजुअल अकाउंट्स में डाल दिया। पर्टिकुलरली आपके नाम पे जो अकाउंट है उसमें आपने क्या किया, दस हज़ार तक के ही इंटरेस्ट को रखा जितना एग्जेम्पशन मिल जाए, बाकी के आपने सेविंग्स को अलग-अलग अकाउंट्स में डाल दिया जिससे कि वहाँ के इंटरेस्ट का टोटल आप पे ना आने पाए, आपके, आपकी income में ऐड ऑन ना होने पाए, तो वो आपकी टैक्सेबिलिटी नहीं बनेगी। कहीं पे भी ऐसा नहीं लिखा गया है कि आप कहीं और अपनी सेविंग्स को नहीं डाल सकते किसी और के। जैसे मैंने अपनी सेविंग्स कुछ पैसे जो हैं बच्चों के नाम पर डाल दिया, किसी और के नाम पर डाल दिया, किसी और के नाम पे सेव कर दिया, एक्स वाई किसी के अपने पेरेंट्स के अकाउंट में पैसे डाल दिए, तो वो इंटरेस्ट क्या हो गया, उनके अकाउंट में चला गया, राइट। तो टोटलिटी में हमारी जब income टोटल हो रही है, हमारे जितने भी बैंक अकाउंट मेरे नाम से है, तो वहाँ पर टोटल इंटरेस्ट तो सिर्फ दस हज़ार रहेगी और वो हमारा एग्जाम्प्ट हो जाएगा। बाकी हमने अपनी सेविंग्स अलग अलग अकाउंट में डाल दी। तो ये कैसे हो गया, हमने अकाउंट आपके लॉ का लूप होल निकाला कि हम सेविंग्स तो कहीं पे भी डाल सकते हैं ना, सेविंग के लिए तो आपने नहीं कहा कि अपने सेविंग को इसी अपने नाम के ही अकाउंट में डालना है। तो ये क्या हो गया, ये एडवांटेज लेना हो जाता है आपके एक्ट्स के, आपके लॉ को। क्लियर है आपको? जैसे investing money into pension scheme, हम अपने पैसे को पेंशन स्कीम में डाल दे रहे हैं, तो पेंशन स्कीम में डाल देते हैं तो वहाँ पे हमको डिडक्शन के लिए क्लेम कर लेंगे, तो हम वहाँ से बच जाते हैं, सेविंग से बच जाते हैं, सेविंग के इंटरेस्ट से बच जाते हैं। तो ये बहुत सारे तरीके हैं जिनके हिसाब से हम tax को अवॉइड करते हैं उनके लॉ के अकॉर्डिंग। तो अल्टीमेटली अगर हम बात करें तो हमने तीनों कॉन्सेप्ट को देख लिया, राइट। प्लानिंग, इवेजन और अवॉइडेंस, तीनों में ही जो कॉमन चीज़ थी वो क्या थी, tax की लाइबिलिटी को रिड्यूस करना। लेकिन हम किस मीन्स से कर रहे हैं, क्या मोड अडॉप्ट कर रहे हैं, मैटर वो करता है, वही तीनों को डिफ्रेंशिएट करता है। Tax Planning ने क्या कर दिया, Tax Planning में आप क्या कर रहे हैं, जो वो दे रहे हैं फ़ायदे आपको, एग्जिम्पशन, डिडक्शन, रिबेट्स, रिलीफ्स, आप उनके फ़ायदे से ही अपने tax लाइबिलिटी को रिड्यूस करते हो। तो that is tax planning. अच्छी Tax Planning पे आपको अवार्ड भी दिया जाता है, राइट। उसके बाद आपका क्या हो जाता है, tax evasion. Tax evasion, tax की चोरी करना, कंसीलमेंट। तो आप क्या करते हैं, आप झूठ मूठ के एक्सपेंसेस दिखा दे रहे हैं, अपनी income को हाइड कर दे रहे हैं, आप इस तरीके से tax को रिड्यूस कर रहे हैं, तो that is illegal. Tax avoidance क्या है, आप एक्ट में ही लूप होल निकाल रहे हैं, जो लॉ की लैंग्वेज है उसी में लूप होल निकाल के आप अपने tax को रिड्यूस कर रहे हैं, तो that is tax avoidance. So I hope आपको तीनों ही कॉन्सेप्ट क्लियर हुए होंगे। Wish you all the best. Thank you so much.